हेलो फ्रेंट्स वेलकम टुद सिविल गयान सिटी दोस्तो डेरी जेनरल नौलेज और और औरनेस का क्लासेश चल ला था तो यह उन्तीसवा लेक्चर है इसको कंटेनिव करेंगे तो जो भी इंजिनियरिंग स्टुडेंट्स है जो भी इंजिनियरिंग बैग्राउंड के जैसे कि एक्जाम जो आजए पैसी है इमेंस का हो गया यूपी पैसी क्या हो गया भी पैसी का होगा तो यह सारे एक्जाम में जो जनरल नौलेज और ऑरनेस है वो अच्छा का सा कोश्चन आया तो आप इसको देख सकते हैं अगर दोस्तों अगर आप 5-7 मिनिट देते हो ड तो करनाटक होगा इसका अंसर इसको हिंदी में बहुत सकते हैं नागर हिल नागर हिल नेशनल पार्क किस राज्य में है तो करनाटक में है इसका अंसर हो जाए करनाटक नेक्स कोशन दखते हैं हिमाचल परदेश के किस जिले की सीमा चीन के साथ लगती है उसके बाद तिसरा कोशन दखते हैं पहले राष्ट मंडल खेल किस देस में हुए थे तो Canada होगा इस कांसर, सबसे पहला जो राष्ट मडल खेल है, वो Canada में हुआ था, अगला कोशन देखेंगे दोस्तों, ब्रह्मपुत्र घाटी में पाये जाने वाला मुख खनीज है, ब्रह्मपुत्र घाटी में पाये जाने वाला मुख खनीज कौन सा है, तो petroleum है, जो minerals होता है तो petroleum हो जाएगा, इसका अंसर, अगला कोशन देखेंगे, इंदरा गांधी नहर को कीन नाधियों से पानी मिलता है, विच रिबर गेट वाटर फ्रों इंदरा गांधी कैनाल, तो सतलज और ब्यास हो जाएगा, अगला कोशन देखेंगे दोस्तों, संसार में सबसे अधिक जहां पर सबसे ज्यादा बारिस होता है तो मासीन दाम हो जाएगा इस कांसर दोस्तों अगला कोशन देखेंगे भारत का सबसे प्राचीनितम तरामंडल कहां पर है इंडिया तो कुलकता होगा इस कांसर को जागा दोस्तों अभी तक आपने सीविल ग्यान सिटी चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया होगा तो इस चैनल पर आपको जैपीश का प्रिभीएस कोशन मेंस का मिल लागा और आपको बहुत सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप यह डे अगला कोशन देखेंगे दोस्तों भारत में सबसे पहले तोप खाने का पर्योग किस ने किया था तो बाबर होगा इसका अंसर किस तो फाने का प्रिव किस ने किया था तो बाबर होगा वागवत गीता का अंगरेजी में अनुबाद करने वाला पहला यूरोपियन कौन था तो Charles Wilkins जो है वो पहला European था भागवत गीता को इंगलिस में convert करने वाला अगला question देखें कि दुनिया का सबसे बड़ा समुंद्र कौन है which is the world's largest city तो भुमद्द सागर होगा इसका अंसर अगला question देखें कि भारत निर्मित प्रथम तत्तों क्या है what is the first element created in India तो पोलोनियम इसका अंसर हो जाएगा पोलोनियम कौन सा राज पहले नेफा के रूप में जना जाता था which state was formerly known as नेफा तो अरुडाचल प्रदिस इसका अंसर हो जाएगा हमपी के खंधर किस राज में है in which state are the rains of हमपी तो करनाटक हो जाएगा इसका अंसर जो इलेक्सन था वो कहां पर हुआ था भुटान में हुआ था सबसे पहला आम चुनाओ अगला कोश्चन देखिए कि किस ने किया था तो चंदर सेखर आजाद हो जाएगा इसका अंसर अंकलेसवर तेल छेतर किस राज में इस थी थे इन वीच स्टेट अंकलेसवर ओयल फिल्ड लोकेटेट तो गुजरात हो जाएगा इसका अंसर चीक है दोस्तो अगला कोशन देखिए कि दिवाने एक कोही क स्थापना की थी दोस्तों इस तरह का कोशन आता है इसलिए हम इसको करा रहे हैं अब प्रिवेश रेकोशन से अभी आप देख सकते हैं आया हुआ है मिदो अच्छी नहर किस नाज्य में है इन वीच स्टेट दमे अच्छी कहना लिस थी तो पस्चिव बंगाल हो जागा इ तो इन लॉम्स डेन जो थी वो और जुन पुरुसकार से सम्मानित प्रथा में बहिला थी गैसों का दाप किस यंदर से मापा जाता है विच विच डिवाइस इस प्रेसर ऑफ गैसे में तो मैनोमीटर इसका अंसर हो जाएगा हल्दी पोधों के किस भाग से प्राप्त होती तुमेर्क जोय कि लेसर उनीट पात नंतो क्वांस प्राप्त होती है फ्евागा कहता है थी जिस में ओधिक तन मातरा में प्लाइख है विच गैस इस पкихन इस में लॉट क250 और यंदरि आ के नदी फ्र ऑफ गागा तो कावेरी नदी इस कांसर हो जाएगा अर्धगंगा गरूप में किसको जाना आता है कावेरी नदी को Air India की प्रथम महिला पाइलेट कौन थी? Who was the first woman pilot of Air India तो हर प्रित अहलवालिय जो थे वो Air India के प्रथम महिला पाइलेट थी ठीक है? अगला कोचन देखेंगे दोस्तो हाल ही में किस पेमेंट बैंक ने अधार सच्छम भुगतान प्रडाली सेवा लौच किया है? विच पेमेंट बैंक है रिसेंटली लौच अधार इनेबल पेमेंट सिस्टम सर्विस तो एर टेल पेमेंट बैंक होगा इसका अंसर हाल ही में किस का नाम लिमका बुक औफ रिकॉर्ड में सामिल किया गया है? तो विच नेम हैज बिन इंकुलेड़ इन लिमका बुक औफ रिकॉर्ड रिसेंटली तो स्री करपरसाद श्री करपरसाद ने सबसे पहले लिमका बुक औफ रिकॉर्ड में सामिल किया है? हाल ही में एग्रहमे राष्टी क्रिसी विज्ञान केंदर सम्मिलन का उद्गाटन कहां किया गया? इसको एक बार विजन कर लेते हैं हम लोग फिर से नागर हिल नेशनल पार्क किस राज्य में है तो करनाटक हो जागा इसका अंसर मचल परदेश के किस जीले की सीमा चीन के साथ लगती है तो किन्नावर हो जाएगा? पहले रास्ट मंडल खेल किस देश में हुए थे तो कनाडा हो जाएगा इसका अंसर ब्रह्मपुत्र घाटी में पाय जानवा लमुक खनीच पेट्रोलियम है इंद्रा गांदी नहर को किन नदियों से पानी मिलता है तो सतलोज और व्यास हो जाएगा संसार में सबसे अधिक बरसावला स्थान कोन है? मासीन राम हो जाएगा मंदीर का सबसे पहला गलियारा कहां पे है? रमेश्वरम में है ठीक है इसका रमेश्वरम आंसर हो जाएगा अगला कोशन देखेंगे दोस्तों भारत का सबसे प्राचिंतम तरामानल कहां पे है? कुलकत्ता में है हिंदुस्तान मसीन टूल्स उधोकिस सर में इस्ते थे बंगलोर में चुमबके छेदर की तिवरता की क्या होती है तो एंपियर मिटर होती है सबसे पहले तूब खाने का प्रयोग किस ने किया था तो बाबर ने भागवद गीता का अंगरेजी मुन बाद करने वाला पहला येरोपेन कौन था? चार्ल्स विकिन्स था दुनिया के सबसे बड़ा समुद्र कौन है? भुमद्य सागर है भारत निर्मित पर्थम तब तो क्या है? पॉलोनियम है कौन सा राज पहले नेभा के रूप में जाना जाता था तो उड़ाचल परदेश हो जाएगा हमपी के खंडर किस राज में है? करनाटक में हो जाएगा भारती उपमादी में सबसे पहला आम चुनाव किस देश में हुगा था? भुटान में हो जाएगा हिंदूस्तान सोचलिस्ट रिपबलिक अर्मी का गठन किसने किया था? चंदर सिगरा जाद ने किया था? अंगले सवर तेल छेतर किस राज में है? गुजरात में है? दिवान एकोई के सापना किसने किती मुहंबत तुगलक ने किती मुयूराचिन नार किसने मैं है? ब्टर्स से हो जाएगा विश्ट परतिरोध का सप्रिश का ओम बीटर हो जागा अधिकतर मत्रा में कौन से पाइज आ जाता है अर्थ गंगा गरुप में किस नदी को कावीरी नदी को who was the first woman pilot of Air India तो हर प्रित अहलवालिया हो जागा इसका अंसर हाल ही में किस पेमेंट बैक ने आधार सच्छम भुकतान प्राड़ी से वा लॉंच किया है तो एर अटेल पेमेंट बैंक ने हाल ही में किस का नाम लिम्का बुक आप रिकोर्ड में सामिल किया गया है तो स्रीकर परसाद का हाल ही में एक राहा में रास्टी एक क्रिसी बिज्ञान के अंदर समयलन का घटन कहां किया गया है तो नई दिल्ले में किया गया है तो दोस्तों यहाँ पर यह पूरा कंप्लेट होता है thank you for watching this video, have a nice day.